लॉकडाउन के दौरान सारे के सारे टीवी स्टार्स अपने घर के अंदर रहकर अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं। इस दौरान सेलेब्स अपने अपने पसंदीदा कामों में खुद को बिजी भी रख रहे हैं और कुछ स्टार्स तो अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स पर मेहनत करते दिख रहे हैं। उन्हीं में से एक है टीवी के मोस्ट पॉपुलर और handsome hunk Pearl V Puri, जिनके बारे में मिली है ताज़ा खबर कि वो जल्द ही बड़े पर्दे पर अपनी धमाकेदार एंट्री मारने वाले हैं। वेल, रिपोर्ट्स की माने तो वो इन दिनों घर पर रहकर कई फिल्मों की स्क्रिप्ट को पढ़ रहे हैं और ये भी बताया जा रहा है कि अभी सारी प्रोसेस शुरुआती स्टेज पर है और pearl v puri इस बात से काफी खुश भी हैं। कहा जा रहा है कि सारी चीजें उनके मुताबिक ही हो रही हैं। वहीं pearl v puri ने इस बारे में बात करते हुए कहा कि देखिए, इस बारे में कुछ भी कहना अभी जल्दबाजी होगी। जब सारी चीजें फाइनल हो जाएंगी तब मैं आपको खुद बताऊंगा इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट करके। अभी फिलहाल मैं कुछ अच्छा होने का इंतजार कर रहा हूं। वहीं ये कयास भी लगाया जा रहा है कि pearl v puri लॉकडाउन खत्म होते ही अपने इस प्रोजेक्ट का ऐलान जरूर कर देंगे। हम आपको बता दें कि pearl v puri ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत टीवी सीरियल फिर भी न माने बदतमीज दिल से की थी, जिसके बाद वो मेरी सासू माँ सीरियल में नजर आए थे। लेकिन पर्ल एकता कपूर के सुपरनैचुरल ड्रामा नागिन तीन से इतने फेमस हुए कि इस वक्त उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है और उनके फैंस उनकी एक्टिंग को काफी पसंद भी करते हैं। वहीं पर्ल के बॉलीवुड में एंट्री की खबर सुनकर उनके फैंस काफी एक्साइटेड हैं। वो उन्हें बड़े पर्दे पर देखने के लिए बेताब हैं। पर्ल के लुक पर, उनकी एक्टिंग पर लाखों लड़कियां मरती हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या वो अपना ये कमाल बड़े पर्दे पर भी कायम रख पाएंगे। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिखकर बताएं। साथ ही साथ हमारे इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना प्लीज do not forget.